नमस्कार दोस्तों, मैं विनोद बाकुले एक बार फिर से आप सभी का हमारे YouTube channel Dhairya study point में स्वागत है। आज पार्ट थ्री में छः स्लाइडें होंगी, ठीक है, और उन छः स्लाइडों में छः क्वेश्चन अपन देखने वाले हैं। उसके बाद में जो अपन ये सीरीज स्टार्ट की थी शब्दावली वाली, वो कंप्लीट हो जाएगी, ज़्यादा हो जाएगा फिर, है ना। बहुत कुछ अपने है ना जो पढ़ लिया है इस सीरीज में, इससे बाहर नहीं जाने वाला। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आज की स्लाइड का, अश्व अक्षांश। ये क्वेश्चन आता रहता है, ठीक है। अश्व अक्षांश क्या होता है? सबसे पहले मैं स्लाइड, दूसरी स्लाइड में जो मैंने चित्र बनाया वो दिखा देता हूँ, उसके बाद में आपको बड़े तरीके से समझ में आएगा, ठीक है। ये चित्र मैंने ड्रॉ किया है, ठीक है। ये जो आप देख रहे हो ये भूमध्य रेखा है, जीरो डिग्री अक्षांश, ठीक है। उसके बाद में आप सबको पता है यहाँ पर नब्बे डिग्री उत्तरी अक्षांश होता है, उत्तरी ध्रुव, ठीक है, उत्तरी ध्रुव बोलते हैं इसको, और ये नब्बे डिग्री दक्षिणी ध्रुव। तो यहाँ से अपन ऊपर चलते हैं तो अक्षांशों की संख्या बढ़ती है। तो यहाँ से ये सारा का सारा ये एरिया जो है ना, जीरो डिग्री से लेकर नब्बे डिग्री के बीच का, ये उत्तरी अक्षांश है और ये दक्षिणी अक्षांश है, ठीक है। अब जीरो डिग्री उत्तरी गोलार्ध में जाओगे तो ये तीस डिग्री, ये तीस डिग्री और पैंतीस डिग्री उत्तरी अक्षांश के बीच का जो एरिया है, ये सारा का सारा एरिया आप देख पा रहे हो, ये सारा का सारा एरिया है ना, तीस डिग्री से पैंतीस डिग्री उत्तरी अक्षांश के बीच का, इस अक्षांश को क्या बोलते हैं, अश्व अक्षांश, ठीक है। ऐसे ही दक्षिणी गोलार्ध में देख लो, तीस डिग्री दक्षिणी अक्षांश से पैंतीस डिग्री दक्षिणी अक्षांश के बीच का क्षेत्र अश्व अक्षांश कहलाता है। ये एक ऐसा एरिया है जो जो जहाजी बेड़े चलाते हैं, जो जहाज़ से यहाँ इस एरिया से होकर गुजरते हैं महासागर में, तो उनका जहाज़ है ना फंस जाता है। फंसने के बाद में है ना जो इन्हें जो जहाज़ वाले होते हैं, इन जहाज़ वालों को अपने जो माल होता है उसको समुद्र में डालना पड़ता है। अब समुद्र में डालेंगे तो डूबेगा थोड़ी, नहीं डूबेगा, वो तैरता रहता है, ठीक है। उसके बाद में जब ये जो जहाज़ आगे निकल जाता है ना, तो फिर उस सामान को उसमें रख लिया जाता है, रस्सी से डाल डाल के, है नहीं, रस्सी से बांध कर उन सामान को फेंक दिया जाता है। उसके बाद में आगे निकल जाती है जहाज़। उसके बाद में और अश्वों से खींचा जाता था पहले, तो इसलिए इस अक्षांश को क्या बोल दिया, अश्व अक्षांश बोल दिया, ठीक है। घोड़ों से खींचा जाता था जहाज़ों को उस एरिया से बाहर निकालने के लिए। तो इसको देख लेते हैं, अब बढ़िया तरीके से आपको समझ में आएगा। अश्व अक्षांशों का विस्तार 30 डिग्री से 35 डिग्री उत्तरी तथा दक्षिणी गोलार्ध में पाया जाता है, हमने देख लिया। यहाँ पर पवन संचार बहुत ही कम एवं प्राय हर दिशा में होने के कारण, यानी यहाँ पर क्या होता है कि हर दिशा में हवा चलती है, इधर भी चल रही है, जैसे मान लीजिए कोई जहाज ऐसे जा रही है, ठीक है, ये जहाज है, ठीक है।
अब कुछ हवाएं ऐसे चल रही, ऐसे चल रही, ऐसे चल रही, ऐसे चल रही है, तो उसको आगे नहीं बढ़ने दिया जाता है। कोई जैसे कोई हवा ऐसे ही ऐसे चल रही है तो ठीक है जहाज़ के लिए, जहाज़ से यानी जहाज़ को यानी जो सहारा और मिलेगा आगे बढ़ने के लिए, लेकिन ये हवा तो एक दिशा से चल ही नहीं रही। देखो हर दिशा में होने के कारण यानी जो हवाएं हैं वो हर दिशा हर दिशा से चल रही हैं, देखो इधर से भी इधर से, इसलिए जहाज़ है ना आगे नहीं बढ़ पाता। के कारण प्राचीन काल में जलयान फंस जाते थे। प्राचीन काल की बात है, और इस एरिया में जलयान जो होता था वो फंस जाते थे। जहाज़ों का भार घटाने के लिए घोड़े एवं भारी सामान समुद्र में फेंकने के कारण यह है अश्व अक्षांश कहलाता था, ठीक है। तो जहाज़ें होती हैं ना, उनमें यानी जो घोड़े भी होते हैं और भारी सामान भी होता है, तो इनको क्या किया जाता था कि जो सामान होता था उसको रस्सी से बांधकर और उसमें डाल दिया जाता था, ठीक है, और घोड़ों को भी इसमें डाल दिया जाता था, और उसके बाद में जहाज़ जब आगे निकल जाता था तो वापस उसको इसमें डाल दिया जाता था। तो ये एरिया आपको बढ़िया तरीके से समझ में आ गया होगा। अगला क्वेश्चन है, ये सारे ये ये क्वेश्चन कहाँ से लेकर आ रहा हूँ मैं सीरीज, ये क्वेश्चन जो अब की जो स्लाइड आ रही है ना, ये ये वीडियो की स्लाइड है, वो सारे के सारे मैं सीरीज में से क्वेश्चन लेकर आया हूँ, क्योंकि सीरीज में से क्वेश्चन आ सकते हैं, बुक में से तो हमने काफ़ी कुछ देख लिया, ठीक है। हिम झंझावात क्या होते हैं, देखो हिम का मतलब बर्फ़ है, जो बर्फीले इलाके होते हैं वहाँ पर है ना जो बरसात होती है, और बरसात कैसी होती है, बर्फीली बरसात होती है, ठीक है, यानी जो बर्फ़ होती है ना वो बरसात के रूप में गिरती है। जैसे हिमालय के जो क्षेत्र होते हैं वहाँ पर भी आप देखोगे, यानी जो ऊंचाई पर स्थित है और जो पर्वत है ना ऊंचाई के साथ साथ तापमान घटता है। हिमालय देख लो, रॉकीज देख लो, आल्प्स पर्वत देख लो, ये पर्वत ऐसे हैं कि यहाँ पर बर्फ़ ही बर्फ़ जमी होती है और बरसात भी होगी तो बर्फीली तो होगी ना, तो ऐसी बरसात क्या बोलते हैं, आंधी एक प्रकार से। हिम झंझावत बर्फ़ की आंधी है, ठीक है, आंधी बोल दो बरसात की तरह ही होती है भी, ठीक है, उसमें बर्फ़ ही बर्फ़ होती है। ये झंझावत है हिमालय, हिमालय आप सब जानते हो भारत के उत्तर पूर्व में स्थित है, ठीक है। रॉकी उत्तरी अमेरिका, दक्षिण अमेरिका में एंडीज पर्वत, आल्प्स पर्वत आप देखते हो, आदि पर्वतों पर उत्पन्न होते हैं, क्योंकि हिमालय पर्वत आप जानते हो बर्फ ही बर्फ जमी हुई है, ऊंचाई पर स्थित होने के कारण। रॉकीज पर्वत उत्तरी अमेरिका का वो एरिया है ये, जहाँ पर है ना जो बर्फीले क्षेत्रों यानी काफ़ी ऊंचाई में स्थित होने के कारण उत्तर अमेरिका, वहाँ पर भी ठंड ज़्यादा पड़ती है। एंडीज पर्वत और सारे के सारे जो पर्वत है ना, यहाँ पर इस प्रकार के हिम झंझावत चलते हैं, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। आगे बढ़ता हूँ। भूसन्नति, भूसन्नति का सिद्धांत किसने दिया था? कोबर ने दिया था, ठीक है। कोबर का भूसन्नति सिद्धांत संकुचन शक्ति पर आधारित है, यानी संकुचन का मतलब क्या होता है, किसी चीज़ का सिकुड़ना, ठीक है। इस सिकुड़ने के सिद्धांत पर आधारित है। कोई चीज़ सिकुड़ जाती है तो उसको भूसन्नति के रूप में देखा जाता है।
इस सिद्धांत के अनुसार पृथ्वी में संकुचन से उत्पन्न बल से, ठीक है, अग्रादेशों में गति उत्पन्न होती है, जिससे प्रेरित होकर संपीड़नात्मक बल के कारण भूसन्नति का मलबा वलित होकर पर्वत का रूप धारण कर लेता है। तो ये सारी की सारी भूसन्नति है, ठीक है। इसके बाद में देखो टॉर्नेडो, ठीक है, टॉर्नेडो भी इसको बोलते हैं। एक प्रकार का ये क्या है, एक प्रकार का ये चक्रवात है। तो इस चक्रवात को देख लेते हैं ये क्या है। यह प्राय आर्द्र और शुष्क ऋतुओं के मध्यकाल में उत्पन्न होते हैं। शुष्क ऋतु का मतलब तो ग्रीष्म ऋतु ही हुआ, ठीक है, और थोड़ी बहुत आर्द्रता होती है, ठीक है, थोड़ी बहुत बरसात भी होती है। इस युग में टोर्नेडो जो यानी इस ऋतु में टोर्नेडो जो चक्रवात वो उत्पन्न होता है। इस प्रकार के चक्रवात उत्तरी अमेरिका, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका सबको पता है कहाँ पर है, अफ्रीका, पूर्वी अफ्रीका के निकट उत्पन्न होते हैं। तो ये ध्यान में रखना, ये टोर्नेडो कौन से महाद्वीपों के पास में उत्पन्न होते हैं, उत्तरी अमेरिका महाद्वीप है, अफ्रीका, और अफ्रीका का जो पूर्वी एरिया है, ठीक है, ये अफ्रीका है और इसका पूर्वी एरिया ये ये वाला एरिया, ठीक है, उसके निकट ये ना उत्पन्न होते हैं। पूर्वी अमेरिका में इनका प्रभाव अधिक होता है, सबसे ज़्यादा प्रभाव कहाँ पाया जाता है, अमेरिका का जो पूर्वी हिस्सा है ना वहाँ पर अधिक प्रभाव पाया जाता है। ये अधिक विनाशकारी होते हैं, विशेषता देख पा रहे हो आप, ये अधिक विनाश का। सबसे पहले तो हमने ये देख लिया कि ये कहाँ कहाँ पर चलता है, उसके बाद में इसकी विशेषता बता रहा है ये कि ये है ना जो बहुत ही विनाशकारी होते हैं, और चक्रवात तो विनाशकारी होते ही हैं। ये अल्प अवधि के होते हैं, यानी ज़्यादा अवधि तक नहीं रहते, ज़्यादा अवधि तक रह जाएँ तो बहुत नुकसान कर जाएंगे, ठीक है। तो इनकी जो अवधि है ना बहुत कम होती है। इनके अंदर पवन का वेग कई बार 250 किलोमीटर प्रति घंटे से भी अधिक होता है। तो इसकी विशेषता ही तो बता रहे हैं इन्हें, ठीक है। तो बढ़िया तरीके से कर लोगे आप इसको। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ग्लोसोप्टेरिस, ये आखिरकार में क्या होता है, ये एक प्रकार की वनस्पति है। इस वनस्पति के जीवाश्म अंध महासागर के दोनों ओर के तटों पर पाए जाते हैं, ठीक है। जो अंध महासागर है ना उसके दोनों तटों पर पाए जाते हैं, ठीक है। तो इस चीज़ का आप ध्यान में रखोगे, ठीक है। एक प्रकार की ये वनस्पति है, ठीक है। इसके बाद में अगला क्वेश्चन देखते हो, सारगेसो सागर आखिरकार में क्या है, ठीक है। सारगेसो सागर पहले मैं चित्र दिखाना चाहूँगा आपको, है ना, जो मैप में मैंने बताया भी था, और ये भी आ सकता है कि सारगेसो सागर क्या है, ठीक है, कहाँ पर है। सारगोसा सागर भी इसको बोलते हैं, ठीक है, तो भ्रमित ना हो। तो ये सारा का सारा जो एरिया है एस के आकार का, ये अटलांटिक महासागर है, ठीक। अब जो मैं आपको समझाने वाला हूँ ना उसको ध्यान से समझाना। सबको पता है कि ये सारा का सारा अटलांटिक महासागर है, इसकी चार दिशा भी होंगी, ठीक है। ये दिशा मैंने निकाल दी है, उत्तरी अटलांटिक यानी उत्तर, दक्षिण, पूर्व, पश्चिम, ठीक है।
उत्तरी अटलांटिक और पश्चिमी अटलांटिक के बीच का क्षेत्र ये आप देख पा रहे हो। ये क्षेत्र ऐसा है कि यहाँ पर घास बहुत मात्रा में पाई जाती है, यानी जल के ऊपर घास पाई जा रही है। और दूर से जब अपन देखते हैं ना इसको तो ऐसा लगता है कि ये कोई समुद्री भाग नहीं है भाई, ये तो कोई स्थल भाग है। जैसे अपने स्थल भाग में जो घास होती है वो देखते हैं ना, उसी प्रकार इतनी घास यहाँ पर उगी हुई है कि दूर से ऐसा लगता है कि समुद्री भाग नहीं है। कोई जहाज़ से जाता है ना तो ये देखता है कि यार ये तो स्थल भाग ही है, लेकिन ये ये है ना एक समुद्री भाग है। और यहाँ पर कौन सी घास पाई जाती है, सारगेसो घास एक प्रकार से पाई जाती है। इसलिए इस एरिया को बड़े तरीके से आप समझ लेना, ठीक है। अब अपन है ना जो इसकी थ्योरी पढ़ लेते हैं। सार गैसो सागर उत्तर पश्चिमी अटलांटिक महासागर में, मैंने बता दिया वो उत्तर पश्चिमी अटलांटिक महासागर था, ठीक है। उसमें कनारी धारा, गल्फ स्ट्रीम एक प्रकार की धारा है। उत्तरी भूमध्य रेखीय धाराओं से घिरा हुआ शांत जल का क्षेत्र है, ठीक है। यहाँ पर कोई चक्रवात वक्रवात नहीं आता है। और ये धाराएं हैं कुछ, ठीक है, समुद्री भाग में चलते हैं, तो आपको पढ़ना पड़ेगा ये। हाँ, हर महासागर में जो धाराएं चलते हैं वो सब पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो शांत क्षेत्र है, यहाँ पर कोई चक्रवात कोई आंधी कुछ भी नहीं होता है, ठीक है। इस क्षेत्र में समुद्री घास पाई जाती है, ठीक है। समुद्री घास क्या है, सारगेसो। इतनी अधिक मात्रा में एकत्रित हो जाती है कि इसे भ्रम से स्थल का भाग समझ लिया जाता है। दूर से अपन को भ्रम, दूर से ऐसा लगता है कि भाई ये तो स्थल भाग है, यहाँ पर कोई समुद्र उमुद्र नहीं है, इसलिए इसे ये सारी सारी चीज़ें हैं, ठीक है। इसके बाद में ये हमने कर ही लिया, ठीक है। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में इतना ही, काफ़ी कुछ हेल्प हुई होगी आपकी एग्जामें हैं, सभी को ऑल द बेस्ट. हमने काफ़ी कुछ अच्छा अच्छा कर लिया है, मैं भी बता दिया, सब कुछ बता दिया है। बढ़िया पेपर दे के आना और उसके बाद में मेरे को रिस्पॉन्स देना कि पेपर कैसा हुआ है, मुझे भी अच्छा लगता है। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू.